Hello everyone, daily PCS GK के एक और नए एपिसोड में आपका स्वागत है। तो हमेशा की तरह शुरुआत करेंगे अभ्यास प्रश्न से। हमने आपसे पूछा था, निम्नलिखित में से किस राज्य में सबसे अधिक रामसर स्थल हैं? ऑप्शंस थे A Uttar Pradesh, B Tamil Nadu, C Odisha या फिर डी केरल। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर था ऑप्शन बी। दरअसल हाल ही में भारत ने Ramsar Sites की सूची के लिए 11 आर्द्र भूमि क्षेत्रों को नामित किया है। इसके साथ ही देश में इन स्थलों की कुल संख्या 75 हो गई है। नामित किए गए नए स्थलों में शामिल हैं ओडिशा में तंपारा झील, हीराकुंड जलाशय और अंसुपा झील। वहीं मध्य प्रदेश में यशवंत सागर, जबकि तमिलनाडु में चित्रांगुडी पक्षी अभ्यारण्य, सुचिंद्रम थेरूर वेटलैंड कॉम्प्लेक्स, वडुवुर पक्षी अभ्यारण्य और कांजीरंकुलम पक्षी अभ्यारण्य। वहीं महाराष्ट्र में ठाणे क्रीक, जबकि जम्मू कश्मीर में हाइगम वेटलैंड कंजर्वेशन रिजर्व और Shalbugh wetland conservation reserve. Ramsar site Ramsar convention के तहत अंतर्राष्ट्रीय महत्व की एक आर्द्र भूमि होती है। ईरान के रामसर में 1971 में हुए सम्मेलन में रामसर कन्वेंशन पर हस्ताक्षर किए गए थे। भारत ने इस पर 1 फरवरी 1982 को हस्ताक्षर किए थे। 1982 से 2013 तक Ramsar Sites में 26 आर्द्र भूमि को शामिल किया गया। वहीं 2014 से 2022 के बीच इस सूची में देश के उनचास नए स्थलों को जोड़ा गया है। आपको बता दें कि देश में तमिलनाडु में सबसे अधिक 14 रामसर स्थल हैं। इसके बाद उत्तर प्रदेश का स्थान है जहां 10 रामसर स्थल हैं, इसलिए ऑप्शन बी सही आंसर है। चलिए अब रुख करते हैं आज के सेशन की ओर। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, सुर्खियों में रहा Taiwan अवस्थित है पूर्वी चीन सागर के उत्तर में, दक्षिण चीन सागर के उत्तर में, फिलीपींस सागर के पूर्व में या फिर उपर्युक्त सभी। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी, दक्षिण चीन सागर के उत्तर में। हाल ही में भारत ने Taiwan की यथास्थिति को बदलने के लिए किसी भी एकतरफा कार्रवाई से बचने की बात कही है। Taiwan उत्तर पश्चिमी प्रशांत महासागर में स्थित एक द्वीपीय देश है। चीन लंबे समय से Taiwan को अपना हिस्सा बताता रहा है। Taiwan जलसंधि Taiwan को मुख्य भूमि चीन से अलग करती है। Taiwan पूर्वी चीन सागर के दक्षिण में जबकि दक्षिण चीन सागर के उत्तर में अवस्थित है, इसलिए ऑप्शन बी सही आंसर है। Taiwan के पूर्व में फिलीपींस सागर स्थित है, यानी Taiwan फिलीपींस सागर के पश्चिम में स्थित है। आपको बता दें कि Taiwan की राजधानी ताइपे Taiwan के उत्तरी छोर पर मगर तट से दूर स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन।
कितनी डिग्री पर सेल्सियस एवं फ़ारेनहाइट तापक्रम समान रहते हैं? ए माइनस चालीस, बी माइनस बत्तीस, सी सौ या फिर डी अस्सी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए माइनस चालीस। माइनस चालीस डिग्री तापमान पर सेल्सियस तथा फ़ारेनहाइट तापक्रम समान होते हैं, इसलिए ऑप्शन ए सही आंसर है। सेल्सियस पैमाने पर शून्य से सौ तक के नियत बिंदुओं के अंतर्गत तापमान को अभिलिखित किया जाता है, जबकि फ़ारेनहाइट में निम्नतम नियत बिंदु 32 डिग्री फ़ारेनहाइट और उच्चतम बिंदु 212 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। 32 डिग्री फ़ारेनहाइट और 212 डिग्री फ़ारेनहाइट के बीच 180 बराबर भागों में बांटकर तापमान को मापा जाता है। फ़ारेनहाइट तापमान को सेल्सियस तापमान में बदलने के लिए C बराबर पाँच बटे नौ गुणा F minus thirty two bracket में फॉर्मूला का प्रयोग किया जा सकता है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से कौन सी यमुना नदी की सहायक नदी नहीं है? ऑप्शन है ए टोंस, बी रिंद, सी सेंगर या फिर डी बागमती। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी बागमती। हाल ही में दिल्ली सरकार ने बाढ़ का अलर्ट जारी करते हुए कहा कि यमुना नदी का जलस्तर खतरे के निशान 205.33 मीटर को पार कर गया है। गौरतलब है कि यमुना नदी का उद्गम बंदरपूंछ श्रेणी पर स्थित यमुनोत्री हिमनद से होता है। इसके दाहिने तट पर मिलने वाली प्रमुख सहायक नदियाँ हैं चंबल, सिंध, बेतवा, केन और जबकि बाएँ तट पर मिलने वाली सहायक नदियाँ हैं टोंस, हिंडर, सेंगर, रिंद आदि। हिमालय प्रदेश में टोंस यमुना की सबसे बड़ी सहायक नदी है। प्रयागराज के निकट ये गंगा नदी में मिल जाती है। ये गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी है। आपको बता दें कि बागमती गंगा की सहायक नदी है, इसलिए ऑप्शन डी सही आंसर है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। संयुक्त राष्ट्र महासभा के संदर्भ में सत्य कथन का चुनाव कीजिए। ए, ये गैर सदस्य राज्यों को प्रेक्षक स्थिति प्रदान कर सकती है। बी, अंतर सरकारी संगठन इसमें प्रेक्षक स्थिति पाने का प्रयास कर सकते हैं। सी, इसमें स्थायी प्रेक्षक संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय में मिशन बनाए रख सकते हैं। या फिर डी, उपर्युक्त सभी कथन सत्य हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी। संयुक्त राष्ट्र महासभा संयुक्त राष्ट्र से संबंधित सर्वांगीण संस्था है। इस संस्था में संयुक्त राष्ट्र के समस्त सदस्य राष्ट्रों का समान प्रतिनिधित्व है। महासभा संयुक्त राष्ट्र के पाँच मुख्य अंगों में से एक है। ये संयुक्त राष्ट्र के घोषणा पत्र के अंतर्गत आने वाले समस्त विषयों पर तथा संयुक्त राष्ट्र के विभिन्न अंगों की कार्य परिधि में आने वाले प्रश्नों पर विचार करती है। महासभा अंतर्राष्ट्रीय संगठनों, गैर सदस्य राज्यों और अन्य संस्थाओं को स्थायी प्रेक्षक का दर्जा दे सकता है। स्थायी प्रेक्षक संयुक्त राष्ट्र महासभा के सत्रों और कार्यों में भाग ले सकते हैं और संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय में मिशन को बनाए रख सकते हैं। इसलिए ऑप्शन डी सही आंसर है। इसका मुख्यालय संयुक्त राज्य अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर में स्थित है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
भारत की जैव विविधता के संदर्भ में प्रायद्वीपीय rock agama termite hill gecko क्या है? ए पक्षी, बी प्राइमेट, सी सरीसृप या फिर डी उभयचर। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी। भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु द्वारा प्रायद्वीपीय रॉक अगमा पर किया गया एक हालिया अध्ययन शहरीकरण और संरक्षण पर अंतर्दृष्टि प्रदान करता है। प्रायद्वीपीय रॉक अगमा की बात करें तो ये दक्षिण भारत में चट्टानी पहाड़ियों पर पाई जाने वाली छिपकली की एक सामान्य प्रजाति है, इसलिए ऑप्शन सी सही आंसर है। इसका IUCN status least concern है। ये दक्षिण भारत में लगभग 16 डिग्री उत्तरी अक्षांश के दक्षिण में पश्चिमी घाट, दक्षिण आरकोट और नल्लामाला पहाड़ियों तथा नीलगिरी के पहाड़ी क्षेत्रों में समुद्र तल से 6000 फीट की ऊंचाई पर पाई जाती हैं। Termite Hill Gecko भी दुर्लभ छिपकली की प्रजाति है और ये भी मध्य तथा दक्षिण भारत में पाई जाती है। चलिए अगला प्रश्न। भारत मौसम विज्ञान विभाग यानी आईएमडी किस मंत्रालय के अधीन कार्यरत है? ए जल शक्ति मंत्रालय, बी विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय, सी पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय या फिर डी पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय। जलवायु परिवर्तन के कारण इस वर्ष पूरे देश में मानसूनी वर्षा असमान रही है, जिससे मौसम की घटनाओं की सटीक पूर्वानुमान लगाने वाली एजेंसियों जैसे आईएमडी की क्षमता गंभीर रूप से प्रभावित हुई है। भारत मौसम विज्ञान विभाग भारत सरकार के पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के अधीन एक एजेंसी है, इसलिए ऑप्शन सी सही आंसर है। आईएमडी की स्थापना वर्ष 1875 में की गई थी और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। ये मौसम संबंधी अवलोकन, मौसम पूर्वानुमान व भूकंप विज्ञान के लिए जिम्मेदार प्रमुख एजेंसी है। इसके प्रमुख कार्यों में शामिल है मौसम संबंधी अवलोकन, गंभीर मौसम की घटनाओं के प्रति चेतावनी देना, कृषि, उद्योग, जल संसाधन प्रबंधन, तेल की खोज और देश के लिए रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण गतिविधियों के लिए आवश्यक मौसम संबंधी आंकड़े प्रदान करना आदि। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। विश्व आदिवासी दिवस कब मनाया जाता है? 5 जून को, 11 जुलाई को, 9 अगस्त को या फिर 11 सितंबर को? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी 9 अगस्त। दरअसल बीते 9 अगस्त को अंतर्राष्ट्रीय विश्व आदिवासी दिवस मनाया गया, इसलिए ऑप्शन सी सही आंसर है। ये संयुक्त राष्ट्र की घोषणा के अनुसार वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे से हर वर्ष मनाया जाता है। इसका उद्देश्य दुनिया की स्वदेशी आबादी के अधिकारों को बढ़ावा देना और उनकी रक्षा करना है। साथ ही उन योगदानों को स्वीकार करना है जो स्वदेशी लोग वैश्विक मुद्दों जैसे पर्यावरण संरक्षण हेतु करते हैं। 2022 में स्वदेशी लोगों के अंतर्राष्ट्रीय दिवस का विषय पारंपरिक ज्ञान के संरक्षण और प्रसारण में स्वदेशी महिलाओं की भूमिका है। भारत की जनगणना 2011 के अनुसार लगभग 11 करोड़ अनुसूचित जनजातियां यानी एसटी भारत में रहती हैं और ये भारत की आबादी का 8.6% हैं। जनजातीय आबादी की दृष्टि से भारत विश्व का दूसरा सबसे बड़ा देश है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
भारतीय अर्थव्यवस्था के संदर्भ में सत्य कथन का चुनाव कीजिए। ए, यदि मुद्रास्फीति अत्यधिक है तो आरबीआई संभावित रूप से सरकारी प्रतिभूतियों का विक्रय कर सकता है। बी, यदि रुपए में तेजी से मूल्य ह्रास हो रहा है तो आरबीआई बाजार से डॉलरों का संभावित रूप से विक्रय कर सकता है। सी, यदि संयुक्त राज्य अमेरिका में ब्याज दरें गिरती हैं तो संभावित रूप से आरबीआई की डॉलरों की खरीद बढ़ सकती है। या फिर डी, उपर्युक्त सभी कथन सत्य हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी। मुद्रास्फीति को नियंत्रित करने के लिए भारतीय रिजर्व बैंक मुद्रा बाजार में प्रतिभूतियों को बेचता है, जो बाजार से अतिरिक्त तरलता को अवशोषित करता है। यदि रुपए का तेजी से मूल्य ह्रास हो रहा है तो आरबीआई द्वारा बाजार में तरलता बनाए रखने और बाजार में अस्थिरता को कम करने के लिए डॉलर बेचने की संभावना है। जब केंद्रीय बैंक डॉलर बेचता है तो वह रुपए में बराबर राशि निकालता है। इस प्रकार सिस्टम में रुपए की तरलता कम हो जाती है। बाजार में डॉलर की आवक से रुपया मजबूत होगा, इसलिए संयुक्त राज्य अमेरिका में ब्याज दरों में गिरावट की स्थिति में आरबीआई डॉलर खरीदेगा। इस तरह सभी कथन सत्य हैं और ऑप्शन डी सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। शाही रणनीति या Porcupine strategy निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ए, असममित युद्ध की रणनीति, बी, अगली महामारी से बचने की रणनीति, सी, विदेशी पशुओं के अवैध तस्करी से निपटने की रणनीति, या फिर डी, लुप्तप्राय वन्य जीव प्रजातियों के संरक्षण की रणनीति। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए, असममित युद्ध की रणनीति। दरअसल हाल ही में चीन और अमेरिका के बीच अमेरिकी कांग्रेस की स्पीकर Nancy Pelosi की Taiwan यात्रा को लेकर तनाव पैदा हो गया है। इसी बीच चीन और Taiwan के बीच जारी तनाव में Taiwan की युद्ध की साही की रणनीति चर्चा में रही है। इसे 2008 में यूएस नेवल वॉर कॉलेज के शोध प्रोफेसर विलियम एस मरे द्वारा प्रस्तावित किया गया था। दरअसल साही की रणनीति एक कमजोर राज्य की सुरक्षा को मजबूत करने पर केंद्रित असममित युद्ध की रणनीति है, इसलिए ऑप्शन ए सही आंसर है। इस रणनीति में दुश्मन की कमजोरियों का फायदा उठाने के बजाय उसकी ताकत का फायदा उठाया जाता है। चलिए वक्त हो चला आज के दसवें और अंतिम प्रश्न का। तो प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा देश तुर्की राज्यों के संगठन यानी ऑर्गेनाइजेशन ऑफ टर्किक स्टेट्स का सदस्य नहीं है? A Azerbaijan, B Kazakhstan, C Kyrgyzstan या फिर डी आर्मेनिया। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी आर्मेनिया। तुर्की राज्यों के संगठन यानी ऑर्गेनाइजेशन ऑफ टर्किक स्टेट्स को वर्ष 2009 में एक अंतर सरकारी संगठन के रूप में स्थापित किया गया था। इसका मकसद तुर्क राज्यों के बीच व्यापक सहयोग को बढ़ावा देना है। इसके चार संस्थापक सदस्य राज्य अजरबैजान, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान और तुर्की हैं। अक्टूबर 2019 में बाकू में आयोजित सातवें शिखर सम्मेलन के दौरान उज्बेकिस्तान पूर्ण सदस्य के रूप में इसमें शामिल हुआ। नवंबर 2021 में आयोजित आठवें शिखर सम्मेलन में तुर्कमेनिस्तान संगठन के पर्यवेक्षक सदस्य के रूप में शामिल हुआ था।
वहीं आर्मेनिया तुर्क राज्य के संगठन का सदस्य नहीं है, इसलिए ऑप्शन डी सही आंसर है। चलिए अब नोट करते हैं आज का अभ्यास प्रश्न। तो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस नदी पर विश्व का सबसे ऊंचा रेलवे ब्रिज स्थित है? आपके ऑप्शन हैं ए रावी, बी चिनाब, सी झेलम या फिर डी सतलुज। तो हमेशा की तरह इस प्रश्न का भी उत्तर कमेंट सेक्शन में देना मत भूलिएगा। मुलाकात होगी अगले एपिसोड में, तब तक के लिए जय हिंद।